हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे tension headache के बारे में। मतलब कि टेंशन के कारण किसी व्यक्ति का अगर सिर दर्द होता है तो उसको कैसे ठीक किया जाता है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं tension headache क्यों होता है, टेंशन के वजह से सिर दर्द क्यों होता है उसके बज, उसके बारे में जान लेते हैं। तो कोई व्यक्ति है बहुत ज़्यादा चिंता करता है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रहता है तो उसको हो सकता है सिर दर्द। और कोई व्यक्ति है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहा है दिन भर रात भर, तो उस टाइम भी उसका tension headache हो सकता है। या कोई व्यक्ति है ठीक से खाना पीना नहीं कर रहा है, ठीक से उसका लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, तब भी हो सकता है। या कोई व्यक्ति है उसका फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहा है, उसको ही बार बार सोच रहा है, तो उस टाइम भी हो सकता है। या कोई व्यक्ति है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहा है, जैसे कि बहुत टाइम ज़्यादा टाइम काम कर रहा है, धूप में काम कर रहा है, तब भी यह हो सकता है tension headache. तो यह जो tension headache होता है वो अपने आप ही नॉर्मली ठीक हो जाता है। कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया है तो रेस्ट ले जाने से दो चार घंटा या एक दिन रेस्ट ले जाने से उसका जो headache होता है वो ठीक हो जाता है। लेकिन कई बार किसी किसी व्यक्ति का ठीक नहीं होता है तो उसके ट्रीटमेंट के बारे में जानेंगे। तो उस टाइम दिया जाता है पेशेंट को, आप दे सकते हैं जीरोडोल पी टेबलेट। इसका जो कंपोजिशन होता है पैरासीटामोल प्लस एसिक्लोफेनाक, या आप दे सकते हैं पैरासीटामोल प्लस डाइक्लोफेनाक। इन दोनों में से कोई टैबलेट आप दे सकते हैं पेशेंट को। तो यह टैबलेट को दिन में दो बार आप दे सकते हैं और इसको खाना खाने के बाद ही दिया जाता है, ठीक है। और अगर आप एक दो दिन यूज करने के बाद अगर आपका सिर दर्द है वो ठीक नहीं होने से आप अपने डॉक्टर को ज़रूर से दा के दिखाएं और कोई प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.